हेलो गाइस, मैं बिलाल आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel study with bilal sir में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अरब सागर में उत्पन्न चक्रवात tauktae के बारे में। हम जानेंगे सबसे पहले चक्रवात tauktae क्या है, उष्णकटिबंधीय चक्रवात क्या है, अरब सागर और चक्रवात के बारे में, इन चक्रवातों का नामांकन कैसे होता है यानी इनका नाम कौन देता है, और भारतीय मौसम विज्ञान विभाग के बारे में हम बात करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखें, वीडियो में बने रहें और जो लोग हमारे चैनल पर अभी नए हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो सबसे पहले बात करते हैं फोकस। फोकस में क्या रहा है दोस्तों कि हाल ही में अरब सागर में tauktae नामक चक्रवात आया जिसने भारतीय तटों को प्रभावित किया है। इसे एक अत्यंत गंभीर चक्रवाती तूफान यानी वी एस सी एस के रूप में वर्गीकृत किया जा रहा है। इसके ट्रैक के पूर्वानुमानों के अनुसार अब tauktae जो है मंगलवार सुबह यानी आज सुबह गुजरात के तट को, जिसमें गुजरात के भावनगर ज़िले से लेकर पोरबंदर और महुआ के बीच ये पार करेगा, जहां इसकी गति 150 किलोमीटर प्रति घंटा से लेकर 175 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार हो सकती है इस चक्रवात की। इसीलिए अब भारी बारिश के साथ ये तूफान गुजरात के कम से कम 12 जिलों, जिसमें कच्छ, सौराष्ट्र, पोरबंदर, जूनागढ़, भावनगर, अहमदाबाद, सूरत, वलसाड़, अमरेली और आनंद और भरूच के साथ साथ केंद्र शासित प्रदेश दीव को भी प्रभावित कर सकता है और भारी संख्या में नुकसान हो सकता है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग द्वारा इसके वी एस सी एस के रूप में बदलने की चेतावनी जारी की गई है। जी हाँ, भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने इसे वी एस सी एस के रूप में बदलने की चेतावनी जारी की है। गौरतलब है कि बीते कुछ वर्षों में अरब सागर में पहले की तुलना में अब ज़्यादा और जल्दी जल्दी अधिक प्रबल चक्रवात विकसित हो रहे हैं। अब बात करते हैं कि चक्रवात tauktae क्या है। चक्रवात tauktae का नामांकन म्यांमार द्वारा किया गया। जी हाँ, म्यांमार द्वारा इसका नामांकन किया गया है। यह एक बर्मी भाषा का शब्द है जिसका अर्थ है छिपकली, यानी आवाज़ गरजने वाली छिपकली। पिछले लगातार कुछ वर्षों में अरब सागर में विकसित होने वाला यह चौथा चक्रवात है, वह भी प्री मानसून अवधि यानी अप्रैल से जून के महीने में। 2018 के बाद से इन सभी चक्रवात को गंभीर चक्रवात या उससे ऊपर की श्रेणी में रखा गया है। इससे पूर्व 2018 में चक्रवात मेकानू, 2019 में चक्रवात वायु तथा 2020 में चक्रवात निसर्ग आए थे, जिन्होंने बर्मा से लेकर ओमान, गुजरात और महाराष्ट्र को प्रभावित किया था।
Tauktae बहुत तेज़ी के साथ तेज होता हुआ वी एस सी एस में बदल रहा है, यानी इसकी गति लगातार बढ़ती जा रही है। इसके अलावा 2020 और 2021 में पूर्व मानसून अवधि के दौरान बनने वाले पहले चक्रवात अरब सागर से ही उठे थे, जो कि दोनों बी एस सी एस श्रेणी के थे। अब बात करते हैं कि उष्णकटिबंधीय चक्रवात क्या है। भारत में अरब सागर और बंगाल की खाड़ी से ही अधिकांश तूफानों की उत्पत्ति होती है। इन्हें ही उष्णकटिबंधीय चक्रवात के नाम से जाना जाता है, यानी वह चक्रवात जो अरब सागर और बंगाल की खाड़ी से उत्पन्न होते हैं उन्हें उष्णकटिबंधीय चक्रवात के नाम से जाना जाता है। उष्णकटिबंधीय चक्रवात एक तीव्र गोलाकार तूफान है जो गर्म उष्णकटिबंधीय महासागरों में उत्पन्न होते हैं। इनकी उत्पत्ति उष्णकटिबंधीय सागरीय भागों पर तब होती है जब तापमान 27 डिग्री सेल्सियस से अधिक हो और कम वायुमंडल के दाब, तेज हवाएं और भारी बारिश इनकी विशेषताएं होती हैं। इस प्रकार के तूफान को उत्तरी अटलांटिक और पूर्वी प्रशांत में हरिकेन और दक्षिण पूर्वी एशिया और चीन में टाइफून कहा जाता है। इन्हें दक्षिण पश्चिमी प्रशांत और हिंद महासागर क्षेत्र में उष्णकटिबंधीय चक्रवात और उत्तर पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में विली विली के नाम से जाना जाता है। वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार इस प्रकार के चक्रवात का व्यास आमतौर पर 200 से 500 किलोमीटर तक होता है, लेकिन ये 1000 किलोमीटर तक भी पहुंच सकता है। अब बात करते हैं अरब सागर और चक्रवात के बारे में। जैसा कि आप सब जानते हैं कि बीते कुछ वर्षों से अरब सागर इन चक्रवात के लिए अधिक अनुकूल बनता जा रहा है। आमतौर पर उत्तरी हिंद महासागर, इसमें बंगाल की खाड़ी और अरब सागर में उष्णकटिबंधीय चक्रवात प्री मानसून और पोस्ट मानसून अक्टूबर से दिसंबर की अवधि के दौरान विकसित होते हैं। मई, जून और अक्टूबर नवंबर के समय गंभीर तीव्रता के चक्रवात उत्पन्न करने के लिए जाना जाता है, जो कि भारतीय तटों को प्रभावित करते हैं। बंगाल की खाड़ी और अरब सागर में हर साल और औसतन पाँच चक्रवात बनते हैं, जिसमें से चार बंगाल की खाड़ी में विकसित होते हैं, जो कि अरब सागर से भी गर्म है। अरब सागर में चक्रवात आमतौर पर लक्षद्वीप क्षेत्र में विकसित होते हैं और बड़े पैमाने पर पश्चिम की ओर यह भारत के पश्चिमी तट से दूर होते हैं। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक बढ़ते वैश्विक तापमान के कारण हाल के वर्षों में अरब सागर भी गर्म हो रहा है, जिसके चलते कहा जा सकता है कि इसमें इन चक्रवात के अनुकूल वातावरण बनता जा रहा है। अब बात करते हैं कि चक्रवातों का नामांकन कैसे होता है।
विश्व के महासागरीय बेसिन में बनने वाले चक्रवातों का नाम क्षेत्रीय विशिष्ट मौसम विज्ञान केंद्रों यानी आर एस एम एस सीज और उष्णकटिबंधीय चक्रवाती चेतावनी केंद्र यानी T S W sorry T C W C S द्वारा रखा जाता है। भारत मौसम विज्ञान विभाग I am D सहित दुनिया भर में छः आर एस एम एस सीज तथा पाँच टी सी डब्ल्यू सी एस हैं। वर्ष 2000 में W M O E S C A P यानी विश्व मौसम विज्ञान संगठन और एशिया पैसिफिक के लिए संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक आयोग नामक राष्ट्रों के एक समूह जिसमें बांग्लादेश, भारत, मालदीव, म्यांमार, ओमान, पाकिस्तान, श्रीलंका और थाईलैंड शामिल थे, ने क्षेत्रों में चक्रवातों का नामांकन करने का निर्णय लिया। प्रत्येक देश द्वारा दिए गए सुझावों के बाद उष्णकटिबंधीय चक्रवातों पर W M O E S C A P panel ने सूची को अंतिम रूप दिया। हिंद महासागर क्षेत्र के आठ देश बांग्लादेश, भारत, मालदीव, म्यांमार, ओमान, पाकिस्तान, श्रीलंका तथा थाईलैंड साथ मिलकर आने वाले चक्रवातों के नाम तय करते हैं। Regional specialist meteorological centre R S M C New Delhi Bengal की खाड़ी और अरब सागर सहित उत्तरी हिंद महासागर पर विकसित होने वाले उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के नामांकन हेतु उत्तरदायी हैं। नामांकन की आवश्यकता क्यों होती है? यदि एक समय में किसी एक स्थान अथवा अलग-अलग स्थानों पर एक से अधिक चक्रवात उत्पन्न हो जाएं तो ऐसी स्थिति में चक्रवातों नामांकन से इनकी पहचान में आसानी होती है। इसके अलावा नाम रखने से इन्हें न सिर्फ याद रखना आसान हो जाता है, बल्कि इससे वैज्ञानिकों, मीडिया तथा आपदा प्रबंधन इत्यादि में सहायता मिलती है और लोगों को वहां से रेस्क्यू करने में भी आसानी होती है। अब बात करते हैं भारतीय मौसम मौसम विज्ञान विभाग यानी आईएमडी। इसकी स्थापना 1875 यानी अठारह सौ एटीन सेवेंटी फाइव में की गई थी। आईएमडी भारत सरकार के पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय की एक एजेंसी है। यह देश में मौसम संबंधी जानकारियों, मौसम पूर्वानुमान तथा भूकंपीय विज्ञान से संबंधित प्रमुख एजेंसी है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। हमारे चैनल द्वारा अब इस हमारे नए सेगमेंट फोकस में हम उन सभी खबरों तक आप तक खबरों को आप तक पहुंचाएंगे जो हमारे लिए उपयोगी हैं और ना सिर्फ हमारे एक विद्यार्थी होने के नाते बल्कि हमें जिज्ञासा उत्पन्न करने के लिए भी बहुत ज़रूरी होते हैं। दोस्तों, वीडियो कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और अगर हमारे आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।